हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। Simplification Day 1 में आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। Let's start our class guys. सबसे पहले तो आप लोगों को मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि embibe ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि embibe ऐप पर आप लोग जो है आपको वहाँ पर नए नए बैचेस मिलते हैं दोस्तों। वहाँ पर आप लोगों के CDS के बैच चल रहे हैं पराक्रम नाम से ही, वो अलग बैच है, यहाँ पर यूट्यूब पर अलग बैच है, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर से डाउनलोड कर लीजिए embibe ऐप को। Embibe लेंस ऐप भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि लेंस ऐप का फ़ायदा क्या है दोस्तों कि लेंस ऐप पर आप लोग कोई भी चीज़ को स्कैन करके और उसको थ्री डी में देख सकते हैं, थ्री डी में अच्छे से उसको देखकर समझ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। साथ में आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वो भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, ताकि टाइम पर आप लोगों को पीडीएफ्स मिलती रहें, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को पहले कुछ फीचर्स बता देता हूँ embibe के, ठीक है, embibe ऐप के। तो आप लोग देख सकते हो कि embibe ऐप आप लोग अगर डाउनलोड कर लोगे तो embibe के कितने टाइप के ऐप्स हैं और कितने फीचर्स हैं वो आपको मैं यहाँ पर एक बार बता देता हूँ, क्या क्या फ़ायदे आपको मिलते हैं। Embibe ऐप डाउनलोड करने के बाद जब आप लर्न वाले फीचर में जाओगे तो सेवेंटी थाउजेंड प्लस वीडियोस वहाँ पर आपको मिलने वाले हैं दोस्तों, जिनसे आप अच्छे से समझकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। डाउट रेजोल्यूशन सिस्टम वहाँ पर है, जो कि आपको सीधा व्हाट्सएप पर लेकर जाएगा, वहाँ पर क्लिक करते ही और आपका मदद करेगा प्रॉब्लम सॉल्व करने में। सिक्सटी प्लस लाइव क्लासेस डेली वहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। पेरेंट ऐप आप लोगों के लिए है। अचीव जर्नी, मतलब आप अपनी अचीव जर्नी वहाँ पर सेट कर सकते हैं कि आपको अचीव क्या करना है, ऐप खुद आपकी मदद करेगा उसको अचीव करने में। embibe प्रैक्टिस और टेस्ट की बात करें तो डेढ़ मिलियन से ज़्यादा क्वेश्चंस वहाँ पर आप लोगों के लिए हैं। इंटरैक्टिव कूबो लेसन्स है, ठीक है, जिसमें three D two D assets है। लेंस ऐप आप लोगों के लिए, ये सब चीज़ें आप लोगों के लिए embibe पर अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप लोगों को शेड्यूल दिखा रहा हूँ, जो शेड्यूल है वो आप लोग नोट कर लीजिए दोस्तों। अपना जो शेड्यूल रहता है embibe का, ठीक है, आप लोगों के सामने है, कब कब कौन कौन सी क्लास होती है आप लोग देख लीजिए। यूट्यूब का शेड्यूल आपके सामने है, Parakram Batch जो यूट्यूब पर चल रहा है, इसमें हम आप लोगों को कॉन्सेप्ट्स करवा रहे हैं दोस्तों यहाँ पर यूट्यूब पर, ठीक है। और जो ऐप पर क्लास होती है उसका शेड्यूल भी आप लोग देख लीजिए। ऐप पर जो क्लासेस होती हैं दोस्तों उनमें हम आपको पी वाई क्यूज करवा रहे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो ये भी आप लोग शेड्यूल देख सकते हैं।
ठीक है ना। तो चलिए फिर स्टार्ट कर देते हैं अब आगे हमारे इस सेशन को। तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम स्टार्ट कर देते हैं simplification के सेशन को। आज simplification में दोस्तों हम सिंप्लीफाई कैसे करते हैं चीज़ों को, ये सब चीज़ें करने वाले हैं, चीज़ों को सिंप्लीफाई करना, ठीक है। जिसमें बॉडमास रूल भी आ जाएगा, पॉइंट वाले क्वेश्चंस भी आ जाएंगे, रूट वाले क्वेश्चंस भी आ जाएंगे, ऐसे क्वेश्चंस आज हम करने वाले हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का जो आपके लिए है simplification में। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आप लोग ट्राई करेंगे और बताएंगे आंसर क्या होगा। Root eighty one into root six twenty five ये आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। और क्वेश्चन मार्क है माइनस वन फिफ्टी, तो आपको क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा ये बताना है। <clears throat> तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, रूट एटी वन जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसकी वैल्यू होगी नाइन, रूट सिक्स ट्वेंटी फाइव जो दिखाई दे रहा है इसकी वैल्यू होगी ट्वेंटी फाइव, और क्वेश्चन मार्क की जगह आपका आ जाएगा एक्स और माइनस में आपका आ जाएगा वन फिफ्टी। क्वेश्चन मार्क को हमने क्या मान लिया, एक्स मान लिया दोस्तों, बस अब वैल्यू निकाल लेंगे। तो ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा two twenty five equal to x minus one fifty. तो यहाँ से आपकी x की वैल्यू निकल कर आएगी, x इक्वल टू हो जाएगा आपका कितना, x इक्वल टू आपका हो जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव। यही आपका आंसर है दोस्तों, थ्री सेवेंटी फाइव। कौन सा ऑप्शन है बताइए, option A will be the right answer of this question. बात समझ में आ रही है सभी को, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन इजी सा था, कोई दिक्कत नहीं थी इसमें, आप लोग आराम से कर सकते थे। ये आज का सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार आप लोग ट्राई करेंगे फिर हम डिस्कस करेंगे। टाइम दे रहा हूँ आप लोगों को ट्राई करने के लिए, पूरा एक डेढ़ मिनट का टाइम है, बताइए आंसर क्या होगा।
कोई भी आंसर आए तो आप लोग मुझसे शेयर कर सकते हैं दोस्तों फटाफट से। एनी आंसर आप लोग मुझे बता सकते हैं। चलिए डिस्कस करें फिर इसको हम, इस क्वेश्चन को। 12.25, ठीक है, इसका जो अंडर रूट आप निकालोगे दोस्तों तो इसका आएगा 3.5। 1225 किसका स्क्वायर होता है, 35 का स्क्वायर होता है, ठीक है, तो इसका 12.25 का क्या हो जाएगा, 3.5 इंटू ट्वेल्व दिया हुआ है माइनस एक्स का स्क्वायर बराबर में 6 है, तो 12 गुणा ये करोगे 3.5, ठीक है, तो ये आएगा 42 minus x square equal to six, तो x square equal to thirty six और एक्स की वैल्यू आपकी 6 के बराबर आ जाएगी, दिख रहा है ना, तो एक्स इक्वल टू 6 आ जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। आप लोग एक तो ये रूल अच्छे से आप लोग याद रखना दोस्तों कि जैसे आप कोई भी स्क्वायर अगर मैं यहाँ पर लूँ, ठीक है, जैसे मैं कोई भी स्क्वायर यहाँ पर लेता हूँ, मान लो मैंने 32 का स्क्वायर लिया, 32 का स्क्वायर क्या होता है, 1024 होता है कि नहीं बताओ। अब ये 1024 जो स्क्वायर है दोस्तों, ठीक है, अगर मैं आपसे पूछूं कि अंडर रूट 1024 की वैल्यू बताओ क्या होगी, तो आप बोलोगे 32 होगी। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि 10.24 की वैल्यू बताओ तो फिर आपका आंसर क्या होगा। तो आप लोग ध्यान रखना, किसी भी वर्ग में, किसी भी स्क्वायर में अगर राइट साइड से दो छोड़ के पॉइंट लगाया आपको आपने, तो उसका जो वर्गमूल होगा उसमें एक छोड़ के पॉइंट लगेगा। तो मतलब जो वर्गमूल है 32 है तो वहाँ पर 3.2 हो जाएगा दोस्तों आपका।
तो हमेशा ध्यान रखना स्क्वायर रूट और स्क्वायर्स में ये रिलेशन होता है कि स्क्वायर नंबर जो होता है उसमें राइट साइड से दो छोड़ के पॉइंट लगेगा, ठीक है। तो स्क्वायर रूट जो होगा, वर्गमूल जो होगा, उसमें एक छोड़ के ही पॉइंट लगेगा, क्योंकि थ्री थ्री पॉइंट टू को जब आप दो बार गुणा करोगे तभी तो दस पॉइंट चौबीस आएगा, दो छोड़ के पॉइंट लगेगा ना, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर चार छोड़ के पॉइंट लगा दूँ, जैसे under root point one zero two four कर दूँ इसको, दाईं तरफ से चार छोड़ के पॉइंट लगा दिया, तो स्क्वायर रूट जो होगा उसमें दो छोड़ के पॉइंट लगेगा, आधा कर दिया करो सीधा, आधा हो जाएगा वो, ठीक है। ये आप लोगों को अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ कि अंडर रूट में मैंने ये कर दिया point zero zero one zero two four, यहाँ पर छः छोड़ के पॉइंट लगाया है मैंने, छः संख्याएं छोड़ के, तो इसका जो अंडर रूट आएगा उसमें तीन छोड़ के पॉइंट लगेगा, तो ये पॉइंट ज़ीरो थ्री टू हो जाएगा, पॉइंट ज़ीरो थ्री टू। बात समझ में आ रही है? तो स्क्वायर रूट जब भी निकालोगे तो आधा कर दिया करो, यहाँ पर छः छोड़ के, यहाँ तीन छोड़ के है, पॉइंट लग जाएगा। पॉइंट कहाँ लगाना है ये आपको पता लग जाएगा देखते ही, ठीक है। ये तो है स्क्वायर रूट, लेकिन ये तभी लगेगा जब इवन नंबर्स में छोड़कर पॉइंट लगाए, जैसे दो छोड़ के, चार छोड़ के, छः छोड़ के, तभी आएगा। अगर पाँच छोड़ के लगा दिया तो डायरेक्ट नहीं आएगा फिर, क्योंकि उसका स्क्वायर रूट डायरेक्ट नहीं बन पाएगा, ठीक है। इवन संख्याओं में लगेगा, ये ध्यान रखना। अगर क्यूब रूट की बात करें तो क्यूब रूट में एक एक तिहाई कर देते हैं। जैसे मैं अगर आप लोगों को बात करूं कि जैसे हम सबको अच्छे से पता है कि बारह का क्यूब क्या होता है, सत्रह सौ अट्ठाईस होता है दोस्तों, बारह का क्यूब। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि सत्रह सौ अट्ठाईस का क्यूब रूट जो है वो क्या होगा, वो होगा बारह। ये सबको आता है हमको अच्छे से। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि वन पॉइंट सेवन टू एट का क्यूब रूट क्या होगा, तो यहाँ तीन छोड़ के पॉइंट लगा है क्यूब रूट में। ये जो क्यूब नंबर जो है ना, ये क्यूब है, सत्रह सौ अट्ठाईस क्या है, क्यूब है, तो इसमें तीन छोड़ के पॉइंट लगा है, तो इसका क्यूब रूट जो होगा बारह, उसमें एक छोड़ के पॉइंट लगेगा। ये आप लोग ध्यान रखना। अगर और तीन छोड़ के लगा दें दोस्तों तो point zero zero one seven two eight, यहाँ पे छः छोड़ के पॉइंट लग रहा है, तो इसका क्यूब रूट जो होगा, जब आप इसका घनमूल निकालोगे तो उसके अंदर दो छोड़ के पॉइंट लग जाएगा, छः का आधा कर, छः का एक तिहाई कर दो, पॉइंट बारह आपका आंसर आ जाएगा। आई बात समझ में? तो यहाँ छः छोड़ के हैं तो यहाँ पर दो छोड़ के हो गया, वन थर्ड करना है। तो क्यूब रूट में आप वन थर्ड करोगे और स्क्वायर रूट निकालने के लिए आधा करोगे आप हमेशा, ये आप लोग ध्यान रखना।
ठीक है, लेकिन ये ध्यान रखना कि ये या तो क्यूब रूट में तीन छोड़ के हो, छः छोड़ के हो या नौ छोड़ के हो, तभी ऐसा पॉसिबल होगा। और स्क्वायर रूट में दो छोड़ के, चार छोड़ के, छः छोड़ के, आठ छोड़ के, इस तरह से पॉइंट लगना चाहिए। ऐसे नहीं तीन छोड़ के लग गया तो फिर वो स्क्वायर नहीं होता है दोस्तों। जैसे अगर मैं यहाँ पर बोलूँ कि जैसे तीन छोड़ के पॉइंट लगा दिया आपने, वन ज़ीरो टू फोर था तो वन पॉइंट ज़ीरो टू फोर कर दिया, तो इसका स्क्वायर रूट डायरेक्ट नहीं आएगा, ये इसका स्क्वायर रूट डायरेक्ट नहीं आएगा, इसका पूरा आपको निकालना पड़ेगा दोस्तों। जैसे यहाँ पर तो दस पॉइंट चौबीस का कितना आ गया था, तीन पॉइंट दो आ गया था। ऐसे ही पॉइंट वन ज़ीरो टू फोर का कितना आ गया था, पॉइंट थ्री टू आ गया था, ठीक है। ऐसे ही पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो इसका भी आ गया था, लेकिन इसका डायरेक्ट नहीं आएगा, इसका स्क्वायर रूट आपको निकालना पड़ेगा, डायरेक्ट रूट नहीं आएगा, ये आप लोग ध्यान रखना। तो इसका आप लोगों को निकालना पड़ेगा वन पॉइंट ज़ीरो टू फोर, इसका जो रूट निकालने का तरीका होता है उससे आपको निकालना पड़ेगा। कैसे निकालते हैं हम, ठीक है, यहाँ पॉइंट लगाए तो पहले आपको यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा, पॉइंट लगाना पड़ेगा दोस्तों, और दो दो के इधर से जोड़े आपने बना लिए, पॉइंट यहाँ पर लगाया। अब पहला जोड़ा है आपके पास दस, ठीक है, तो दस में आपको भाग लगाना है तो आपको लेना पड़ेगा तीन, ठीक है। तो तीन आपने यहाँ पर लिया तो तीन तिया कितना हो गया, नौ हो गया दोस्तों, नौ। तीन को इधर जोड़ा तो छः हो गया, यहाँ पर भी कितना हो गया, छः हो गया, तो बचा कितना, एक, फिर यहाँ पर एक सौ चौबीस हो गया। एक मिनट रुकिएगा, ये, ये वन है ना यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा वन, क्योंकि ये पॉइंट वाला नंबर है ना।
ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, ये पॉइंट वाला अलग है तो आपको इधर का अलग रखना पड़ेगा वन ज़ीरो को। तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पहले वन लेना पड़ेगा, वन वन इंटू वन करोगे तो वन आ जाएगा यहाँ पर, फिर आपको पॉइंट लगाना पड़ेगा, फिर ये एक जोड़ा ये लेना पड़ेगा, एक जोड़ा चालीस का लेना पड़ेगा। वन को आपने यहाँ जोड़ा तो ये टू हो गया। अब आपको यहाँ से उतारना पड़ेगा वन पॉइंट, तो ये हो गया ज़ीरो टू, ठीक है। अब ज़ीरो टू के साथ आपको फोर ज़ीरो भी लेना पड़ेगा, टू फोर्टी। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ये अट्ठाईस अट्ठे दो सौ चौबीस, ठीक है, वन पॉइंट एट के आसपास आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये बनता जा रहा है, तो ये इस तरह से बनकर आ जाएगा। एक मिनट रुकना, यहाँ पर जो है हम्म एक ज़ीरो और लग जाएगी, भाग टूट की ज़ीरो लगाते हैं ना, क्योंकि ज़ीरो टू पहला जोड़ा लिया, इसमें भाग नहीं जा रहा था, जब आपने दो लिया था तो इसमें भाग नहीं जा रहा था कुछ भी लेने से, तो यहाँ पर एक ज़ीरो लगाया और 240 कर लिया, 1.08 समथिंग यहाँ पर ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, 1.08। इस तरह से आपको ये निकालना पड़ता है दोस्तों। बात आ रही है सबको समझ में? चलिए अब आगे की तरफ चलते हैं हम। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, इसको आप लोग ट्राई कीजिए और बताइए आंसर क्या होगा। क्या आप लोग बता सकते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे? बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों।
मैं आपको वो चीज़ जो है फिर से आपको बता देता हूँ। जैसे आपको कभी भी अंडर रूट लेना होता है, अभी आपको मैं बता रहा था वन पॉइंट ज़ीरो टू फोर, ठीक है, तो इसका स्क्वायर रूट जो है पूरा अच्छे से आपको एक बार और बता देता हूँ दोस्तों, ध्यान से आप लोग देख लेना। यहाँ पर आपको क्या करना है, पहले आपको ये देखना है कि ये पॉइंट के पहले वाली जो संख्या है ना उसको अलग से लेना पड़ता है, ये होता है तरीका, और पॉइंट के बाद वाली संख्याओं को आपको अलग से देखना पड़ता है। ये जीरो टू फोर को आपको अलग से देखना पड़ेगा। अब वन, यहाँ पर वन लाने के लिए आप वन लोगे, वन वन ज़ा होता है वन, फिर वापस से आप वन ऐड कर दोगे दोस्तों, वन को जब ऐड कर दोगे तो यहाँ पर हो जाएगा two. Is it clear to all of you? बताइए, यहाँ तक का तो आपको समझ में आ ही गया। फिर आगे पॉइंट लगा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा। फिर अगला जो आप यहाँ पर नंबर लोगे वो लोगे ज़ीरो टू, ठीक है, ज़ीरो टू आप यहाँ पर नंबर लोगे दोस्तों। तो अब इसमें भाग जाएगा नहीं ज़ीरो टू में, दो के साथ आप कुछ भी ले, ले नहीं सकते यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर एक भाग टूट की ज़ीरो लगानी पड़ती है, ठीक है। डिवीज़न ब्रेक करने के लिए आपको एक ज़ीरो यहाँ पर लगाना पड़ता है दोस्तों, और ज़ीरो लगाने के बाद आपको अगला नंबर यहाँ पर उतारना पड़ता है। अगला नंबर क्या है यहाँ पर, चार है, इसको आपको ऐसे कैसे यहाँ पर लेना पड़ता है। तो ये जीरो चौबीस हो गया दोस्तों। फिर यहाँ पर आप भाग दोगे तो इक्कीस, एक ले लो यहाँ पर, इक्कीस एकम इक्कीस, ऐसे भाग देना पड़ेगा इसका, ठीक है। बचेगा कितना आपका, तीन बच जाएगा यहाँ पर। फिर एक को इसमें जोड़ो वापस से, ऐसे चलता जाता है। फिर बाईस हो गया, बाईस का भाग तीन में नहीं जाता, ठीक है। तो फिर से आप लोगों को क्या है यहाँ पर डबल ज़ीरो लगानी पड़ेगी, ताकि बाईस के साथ कुछ लेंगे तो चला जाएगा भाग, तो एक ही लेना पड़ेगा फिर से, तो वन पॉइंट ज़ीरो वन वन ऐसे चलता जाएगा, ये तरीका होता है, ठीक है। तो आगे आपका बचेगा सेवेंटी नाइन, तो वन पॉइंट ज़ीरो वन वन के आसपास ये जो है आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। तो मैं कहने का मतलब ये था कि आपको जब मैंने बताया यहाँ पर कि वन ज़ीरो टू फोर, इसका अंडर रूट तो आपका डायरेक्ट आ जाएगा थर्टी टू। अगर इसमें इवन नंबर छोड़कर आप पॉइंट लगाओगे तो डायरेक्ट अंडर रूट आ जाएगा। कैसे, जैसे टेन पॉइंट टू फोर का क्या आ जाएगा थ्री पॉइंट टू, और अगर पॉइंट वन ज़ीरो टू फोर का पूछे तो पॉइंट थ्री टू, ये डायरेक्ट आ जाएगा। लेकिन तीन छोड़ के लगा दिया तो डायरेक्ट नहीं आएगा, तीन छोड़ के, पाँच छोड़ के, विषम संख्याओं को छोड़ के लगा दिया, एक छोड़ के लगा दिया तो आपका डायरेक्ट आंसर नहीं आएगा, ये आप लोग ध्यान रखना।
तो ये अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। कौन सा कर रहे थे हम? ये वाला हमने कर ही लिया था, ये वाला ट्राई कर रहे थे, बताइएगा आंसर क्या होगा इसका। कोई भी आंसर है तो आप लोग बता सकते हैं। कोई भी आंसर किसी का तो आप लोग बता सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करोगे दोस्तों तो three plus two root five का होल स्क्वायर यहाँ पर बोला गया है, तो कैसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, देखिएगा ध्यान से। देखिए पहले आप इसके स्क्वायर करेंगे यहाँ पर, ठीक है, तो ये कितना आएगा, nine plus twenty plus twelve root five equal to, ये यहाँ पर आपका आ जाएगा x plus twelve root five plus nine, ठीक है। तो यहाँ पर इसके स्क्वायर कर दो बस, दोनों तरफ आपको पता लग जाएगा। तो ट्वेल्व रूट फाइव से तो ट्वेल्व रूट फाइव कैंसिल हो गया, एक नाइन से नाइन कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, एक्स इक्वल टू ट्वेंटी। यही आपका आंसर है, ट्वेंटी आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ट्राई करिएगा और बताइएगा आंसर। पूरा टाइम दे रहा हूँ आपको, एक डेढ़ मिनट का, ट्राई करिए बताइए।
कोई आंसर इसका? तो देखिएगा, इस ऐसे क्वेश्चन को आप लोगों को अच्छे से पता है, हमने पहले भी किए हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है वन, इसको पहले आप ऐसे लिख लिया करो, रूट टू प्लस वन, बड़े नंबर को पहले लिख लो, इजी ज़्यादा पड़ता है question. Root three plus root two, आगे root four plus root three, पहले बड़ा नंबर लिख लो, लास्ट में plus root two thousand twenty one plus root two thousand twenty. अब ऊपर नीचे रूट टू माइनस वन का मल्टीप्लाई कर दो दोस्तों, ठीक है। इसको जब आप ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हो रूट टू माइनस वन से, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हो ऊपर केवल रूट टू माइनस वन रह जाएगा और नीचे टू माइनस वन हो जाएगा। A plus B into A minus B करोगे तो टू माइनस वन से वन हो जाएगा। तो यहाँ पर एक का अंतर है, सब में नीचे वन आता जाएगा आपका। यहाँ पे भी आप करोगे ना ऊपर नीचे root three minus root two से मल्टीप्लाई करोगे अगर, तो ऊपर तो root three minus root two हो जाएगा, लेकिन नीचे वन हो जाएगा। ऐसे root four minus root three upon one, ऐसे चलता जाएगा। और यहाँ पर भी root two thousand twenty one minus root two thousand twenty हो जाएगा अपॉन में वन, ठीक है। ये सब कट जाएंगे दोस्तों, ये सारी वैल्यूज़ जो हैं ये कटती हुई चली जाएंगी, ठीक है। अब लास्ट में कौन सी वैल्यू कटेगी ये ध्यान रखना, कोई भी वैल्यू पहले आ रही है तो वो आगे जाके माइनस में हो रही है फिर कट रही है। ऐसे ही रूट थ्री को देखो आप, पहले प्लस में आया, आगे माइनस में हुआ, तब जाकर कटा। तो ऐसे ही आपका ये रूट टू थाउजेंड ट्वेंटी माइनस में दिख रहा है दोस्तों, तो ये कटेगा पहले यहाँ पर, ठीक है। ये नहीं कटेगा रूट टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, क्योंकि ये अभी तक यहाँ पर क्या है, प्लस का है, ये आगे कटना चाहिए, तो यहाँ आगे तो कुछ है ही नहीं, तो इसलिए ये वाला नहीं कटेगा आपका, कौन सा कट जाएगा।
ठीक है, ये वाली वैल्यू आपकी यहाँ पर कैंसिल हो जाएगी, कट जाएगी। तो आपका बचेगा क्या, रूट टू थाउजेंड ट्वेंटी वन और माइनस वन, एक माइनस वन शुरू में और बच गया, आप लोग देख सकते हो। तो आंसर आपका क्या हो गया यहाँ पर, यही आंसर हो गया, कौन सा, डी ऑप्शन। बात समझ में आ रही है सभी लोगों को अच्छे से? चलिए आगे चलते हैं फिर। नेक्स्ट ये रहा आपके सामने, ट्राई करिए और बताइए आंसर इसका। इसको आप लोग कैसे सोल्व करेंगे, फटाफट से ट्राई करके बताइएगा। ठीक है, अब देखिएगा दोस्तों, ये जो वैल्यू है यहाँ पर, ये इसको आप रैशनलाइज कैसे करोगे? इसको आप रैशनलाइज करने के लिए ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे थ्री माइनस रूट फाइव से। ठीक है, तो बटा में अगर कोई भी ऐसी वैल्यू है अंडर रूट वाली वैल्यू, तो उसको पहले हम रैशनलाइज करते हैं, रैशनलाइज करके और फिर हम नीचे का अंडर रूट कैंसिल कर लेते हैं ताकि क्वेश्चन ईजी हो जाए। अब ऊपर तो हो गया थ्री माइनस रूट फाइव और नीचे क्या हो गया आपका a plus b into a minus b, three का स्क्वायर नाइन माइनस फाइव, तो ये हो गया three minus root five upon four. तो ये थ्री तो एज इट इज़ है ही है, और ये three plus root five upon four है, और माइनस ये हो गया three minus root five upon four. ठीक है, तो ये थ्री अलग ले लिया मैंने, यहाँ पर माइनस कॉमन ले लिया, फोर एलसीएम ले लिया, तो ये बन गया मेरा three plus root five plus three minus root five, three minus, तो ये हो गया सिक्स अपॉन फोर, तो ये आ गया आपका थ्री बाई टू, यही आपका आंसर हो गया। Is it clear? ठीक है, तो उम्मीद है कि सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, परेशानी तो बताइए।
चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। ये बॉडमास के क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों, बॉडमास के भी क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं। अब ये इस तरह के क्वेश्चंस को आप कैसे करेंगे सो बताइएगा जल्दी से। पूरा एक मिनट का आपको टाइम दे देता हूँ, ट्राई कर लीजिए, फिर हम डिस्कस करेंगे। इस क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करेंगे ना दोस्तों, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, पहला ब्रैकेट आपका लिखा हुआ है दो प्लस, तो नीचे वाली वैल्यू सॉल्व करेंगे पहले, दो दूनी चार और एक पाँच, पाँच बटा दो माइनस, फिर ये ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तीन बटा दो, फिर माइनस ये लिया लिखा हुआ है, ठीक है। ये पूरा जो है एक साथ है दोस्तों, ये दोनों पूरे एक साथ है। तो पहले इसको सॉल्व करेंगे हम यहाँ पर पहले ब्रैकेट को, तो ये हो जाएगा दो प्लस दो बटा पाँच माइनस दो माइनस दो बटा तीन, ठीक है। एक ब्रैकेट तो आपका ये हो गया, माइनस में इधर वाले ब्रैकेट में चले तो वन बाई थ्री के साथ इंटू पूरा ब्रैकेट होगा ये twenty four upon fifteen plus, ये काट लेते हैं तीन चौके तीन चौके बारह और तीन पंजे पंद्रह, तो ये चार दूनी आठ बटा पाँच है दोस्तों। ये कितना है आठ बटा पाँच, इसको भी काट लो, तीन अट्ठे चौबीस, तीन पंजे पंद्रह, तो इसको भी हम यहाँ पर आठ बटा पाँच लिख लेते हैं।
तो ये हो गया दोस्तों बारह बटा पाँच माइनस चार बटा तीन, इधर की तरफ हो गया one by three into sixteen by five, ये हो गया दोस्तों सोलह बटा पंद्रह और ये भी हो गया इधर सोलह बटा पंद्रह, दोनों कैंसिल हो गए, आंसर हो गया zero. Zero will be the right answer of this question. जब हमने पूरा सॉल्व किया तो ये ज़ीरो बनकर आ गया। Is it clear? ठीक है, तो समझ में आ ही गया होगा सभी लोगों को। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन करना था दोस्तों। अगला ये रहा आपके सामने, ट्राई करिएगा और बताइएगा। बॉडमास रूल है दोस्तों। बॉडमास रूल में आप लोगों को ये अच्छे से ध्यान रखना है, जब भी बॉडमास रूल हम सॉल्व करते हैं, बॉडमास, तो उसमें एक तो ब्रैकेट होता है, सबसे पहले ये सॉल्व होता है ब्रैकेट, इसी ऑर्डर में सॉल्व करना पड़ता है। ब्रैकेट के बाद ऑफ, ऑफ जहाँ भी दिख रहा है वो सॉल्व करना होता है। ऑफ का मतलब गुणा करना ही होता है, मल्टीप्लाई। फिर डिवाइड सॉल्व करना होता है, फिर मल्टीप्लाई सॉल्व करना होता है, फिर आपका जो है ऐड प्लस सॉल्व करना होता है, फिर माइनस सॉल्व करना होता है। इसके अगर मैं वी लगा दूं पहले, तो वी का मतलब है विनक्यूलम, विनक्यूलम मतलब बार, जो ऐसे लाइन लिखी हुई है, अगर ये लगी हुई है कहीं पे भी पूरे क्वेश्चन में, तो सबसे पहले ये सॉल्व होगी, पहली प्रायोरिटी हम इसको देंगे दोस्तों, बार लगा हुआ है तो ठीक है। तो यहाँ पर बार लगा हुआ है, आप दो देख सकते हो, यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रहा होगा आप सब लोगों को, ठीक है। तो सबसे पहले आप किसको सॉल्व करोगे, बार को सॉल्व करोगे, ठीक है। वैसे आप जो वैल्यू अलग अलग है उनको तो सॉल्व कर सकते हो, जैसे अलग मतलब जो फ्रैक्शन में है उनको बदल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है फ्रैक्शन वालों को, पर जो ऑपरेशन है प्लस माइनस डिवाइड इनको नहीं सॉल्व कर सकते आप किसी को भी। पहले बार वाले, बार वाला सॉल्व होगा। बार का मतलब यही होता है कि अगर बार लगा हुआ है, विनक्यूलम लगा हुआ है, तो उसके नीचे जो संख्या है सबसे पहले उसको सॉल्व करो, ये मतलब होता है बस, और कुछ मतलब नहीं है। तो इधर जब आप इसको सॉल्व करोगे तो बारह चौके अड़तालीस हो गया दोस्तों, बारह चौके अड़तालीस और एक उनचास बटा चार। मैं बाकी चीज़ों को नहीं छोड़ रहा हूँ, बस फ्रैक्शन को बदल रहा हूँ। चार दूनी आठ और तीन ग्यारह बटा चार माइनस एक बटा चार, पाँच चौके बीस और एक इक्कीस बटा पाँच माइनस, अब ये बार वाली जो संख्या है उसको आप सॉल्व करोगे पहले, दस इसका एलसीएम आ रहा है, ठीक है, तो पाँच दूनी दस, दो दूनी चार माइनस तीन, ये बार वाली संख्या सॉल्व हो गई दोस्तों।
जिसके बार लगा हुआ था, ठीक है। ये मैंने इसको यहाँ पर सॉल्व कर लिया और divide by seven by sixty nine लिखा हुआ है। तो ये उनचास बटा चार है यहाँ पर, यहाँ पर है उनचास बटा चार डिवाइड बाई ये हो गया eleven by four minus one by four. अब ये ब्रैकेट सॉल्व होगा पहले पूरा, तो यहाँ इक्कीस बटा पाँच है माइनस का ये जो आया है ये एक बटा दस आ गया है दोस्तों। तो ये बार को हमने सॉल्व कर लिया है और माइनस चिन्ह जो था उसको हमने छेड़ा नहीं है। यहाँ पर जो ये माइनस चिन्ह था दोस्तों ये दो बटा पाँच के साथ नहीं था, ये ध्यान रखना। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ना माइनस का जो चिन्ह है वो दो बटा पाँच के साथ नहीं है, अलग था वो। तो दो बटा पाँच प्लस का है क्योंकि वो बार के नीचे आपको अलग मानना पड़ेगा इसको माइनस से, ठीक है। तो ये divide by seven by sixty nine, पहले पूरा ब्रैकेट सोल्व करेंगे, वन बाई फोर, यहाँ पर इसका दस एलसीएम आ गया, पाँच दूनी दस, बयालीस माइनस एक, इकतालीस बटा दस बन गया दोस्तों, ये इकतालीस बटा दस divide by seven by sixty nine, forty nine upon four divide by eleven by four minus ये हो गया इकतालीस बटा चालीस। जब आपने ब्रैकेट को और एक बटा चार को गुणा किया तो इकतालीस बटा चालीस हो गया, divide by seven by sixty nine. अब इकतालीस बटा चालीस को जब आप सॉल्व करोगे तो ये तो उनचास बटा चार है ही है, डिवाइड बाई एक सौ दस माइनस इकतालीस बटा चालीस, ये आ गया। एलसीएम लिया ना आपने, चालीस एलसीएम, और बाहर की तरफ है सेवन बाई सिक्सटी नाइन। तो ये आपका टोटल हो गया दोस्तों, ये बनकर आ गया। इसको आप लिख सकते हो उनचास बटा चार डिवाइड बाई इकतालीस गया तो उनहत्तर हो गए, उनहत्तर बटा चालीस डिवाइड बाई सात बटा उनहत्तर, ऐसा बन गया ये, ठीक है। फिर जब आप इसको सोल्व करोगे आगे की तरफ तो ये बनेगा आपका उनचास बटा चार, डिवाइड को आप उल्टा कर दोगे, इंटू कर दोगे दोस्तों, और जो अगली संख्या है उसको उल्टा कर दोगे। ये रूल होता है कि जहाँ पे भी डिवाइड आता है, ठीक है, उसके उसको इंटू करके और अगली संख्या को उल्टा कर देते हैं। तो चालीस बटा उनहत्तर कर देंगे हम। अगला फिर डिवाइड आ रहा है, अगला फिर डिवाइड आ रहा है, तो डिवाइड को फिर से हम इंटू कर देंगे और अगली संख्या को उल्टा कर देंगे, उनहत्तर बटा सात, उनहत्तर से उनहत्तर कट गया, ठीक है, सात से ये उनचास कट गया सात बार, चार से चालीस कट गया दस बार, दस सत्ते सत्तर। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो गया, सत्तर। सत्तर is the right answer of this question. Clear है, ठीक है। इस तरह से आपको करना होता है ऐसे क्वेश्चंस को। अगला भी आपके सामने है, ट्राई करिए, बताइए आंसर क्या होगा।
फिर से वैसे ही करना है दोस्तों, अभी जो बताया था मैंने आपको। यहाँ पर जो है अट्ठारह का स्क्वायर दे रखा है, अट्ठारह का स्क्वायर क्या होता है, तीन सौ चौबीस गुणा में दो है, डिवाइड में नौ है, तो डिवाइड को आप इंटू कर दो और वन बाई नाइन कर दो, बताया था ना अभी, उल्टा कर दिया करो। प्लस तीन की पावर चार इक्यासी होता है। अब यहाँ पर डिवाइड है, अभी इसको छेड़ो मत डिवाइड को, क्योंकि पूरा ब्रैकेट सोल्व करेंगे पहले हम, अंदर वाला पहले पूरा ब्रैकेट सोल्व होगा। तो बत्तीस माइनस ये बार लगा हुआ है तो बार के नीचे वाली संख्या सोल्व करो पहले। बत्तीस में से तीन नहीं घटा सकते आप डायरेक्ट, तीन माइनस का नहीं है, यहाँ तीन प्लस का है, तीन और दो पाँच, ये पाँच हो जाएगा जुड़ के, माइनस को अलग मानना है बस, ये ध्यान रखना आपको। तो तीन सौ चौबीस, ठीक है, काट लेते हैं इसको हम, ये तो अलग है ना, प्लस आ गया ना बीच में, तो ये वाली संख्याएं अलग हो गई इधर की तरफ। तो नौ से काट लो, नौ तीन सत्ताईस, नौ छिक्की चौवन, बहत्तर हो गए, तो seventy two plus eighty one, eighty one के बाद डिवाइड बाई ये सत्ताईस है दोस्तों। अब आप इसको करो solve, seventy two plus eighty one into इसको उल्टा कर दो सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, पिचहत्तर आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा। Is it clear? तो कर सकते हो आप बॉडमास रूल जो है उसको आसानी से कर सकते हो आप, कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए इन क्वेश्चंस में। चलिए आज का सेशन हम यहीं पर समाप्त करेंगे दोस्तों। उम्मीद है कि सभी को अच्छे से सारी बातें समझ में आई होंगी, आई हैं समझ में? तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस जो हमने किए हैं ये बहुत ही काम के क्वेश्चंस हैं दोस्तों, सारे के सारे। चलिए एक मैं भी आप लोगों से यहाँ पर पूछना चाहूँगा क्वेश्चन। आप लोग ये रूल तो देख लिए ना, अच्छे से देख लो इनको, जो अभी मैंने आपको सारे रूल बताए हैं, ठीक है। बॉडमास का ये जो रूल है ये आप लोगों को अच्छे से याद रखना है, क्योंकि this is a very very important rule guys. BODMAS के सारे क्वेश्चंस आपके इसमें सॉल्व हो जाएंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी बॉडमास के क्वेश्चंस में, जो रूल्स अभी मैंने बताए। वी का मतलब क्या होता है ये अच्छे से आप लोगों को पता लग गया होगा। वी का मतलब होता है विनक्यूलम। वी क्या होता है दोस्तों? विनक्यूलम, ये आप लोग ध्यान रखना, ठीक है जी। बात सबको समझ में आ गई होगी अच्छे से।
चलिए अब एक आध क्वेश्चन जो है मैं भी आप लोगों से यहाँ पर पूछ लेता हूँ, कोई भी। जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पर दिया दोस्तों one by two of two by three divide by divide by मान लो वन बाई थ्री, ये दिया मैंने आपको। इसको आप लोग कैसे सॉल्व करोगे बताओ ज़रा जल्दी से मुझे। ऑफ का मतलब अभी क्या बताया मैंने, गुणा होता है ऑफ का मतलब, ठीक है। और ऑफ आपको पहले सॉल्व करना होता है हमेशा, डिवाइड से भी इनटू से भी। तो यहाँ पर पहले आप डिवाइड मत कर देना दोस्तों, ठीक है। हालांकि यहाँ पर आंसर तो सेम ही आ जाएगा, लेकिन आंसर चेंज भी हो सकता है, इसलिए आप लोग यहाँ पर पहले किसको सोल्व करेंगे, पहले आप one by two into of का मतलब क्या है, इंटू टू बाई थ्री, पहले इसको सॉल्व करेंगे और फिर इस डिवाइड को आप सॉल्व करेंगे। डिवाइड का मतलब क्या होता है, इंटू करके अगली संख्या को उल्टा करना, बस ये आपका आंसर आ जाएगा। कितना आ गया, वन के बराबर आपका ये आंसर आ गया दोस्तों। इज इट क्लियर? बताइए। अब ये बताइए one by two divide by two by three of one by three, इसका क्या आंसर आएगा? ये क्या आंसर आएगा आप लोग बताइए। अब देखो यहाँ पर पहले आपको क्या सोल्व करना है, ऑफ सॉल्व करना है। One by two divide by two by three, of का मतलब क्या होता है, इंटू। तो पहले आपको टू बाई थ्री और वन बाई थ्री को मल्टीप्लाई करना है दोस्तों। तो one by two divide by two by nine हो गया ये आपका। अब आपको आगे करना है one by two into nine by two, इसको उल्टा कर देना है, तो नाइन बाई फोर आपका आंसर आ रहा है, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर आप पहले डिवाइड कर दोगे यहाँ पर, कि वन बाई टू को पहले डिवाइड कर दो थ्री बाई टू से और फिर ऑफ को सॉल्व कर लो, मतलब ऑफ वन बाई थ्री ये दिए हुए, तो ये हो गया आपका थ्री बाई फोर, फिर इंटू करोगे आप वन बाई थ्री, तो ये तो आपका कट के वन बाई फोर। देखो रॉन्ग आ रहा है, ये आंसर आपका रॉन्ग है, ये रॉन्ग है, ये आपका राइट आंसर है, ये आप लोग ध्यान रखना। तो पहले आपको ऑफ सॉल्व करना है हमेशा, उसके बाद ही आपको डिवाइड का सॉल्व करना पड़ेगा। बात आ रही है समझ में सभी को? ऑफ का मतलब भी क्या होता है, इनटू होता है। चलिए सर, सबसे पहले ऑफ सॉल्व होना चाहिए इनमें। अब भैया आप लोगों को ये बता देता हूँ कि अपना जो टेली, ये जो embibe ऐप है इसको आप ज़रूर डाउनलोड कर लो, क्योंकि वहीं पर आपको सारे बैचेज मिलेंगे फ्री में, तो और सारा कंटेंट मिलेगा। मैं बता देता हूँ क्या क्या मिलता है embibe ऐप पर आपको। लर्न में जाओगे सेवेंटी थाउजेंड प्लस वीडियोज़ मिलेंगे, डाउट रेजोल्यूशन सिस्टम है, embibe लाइव क्लासेज है, सिक्सटी प्लस लाइव क्लासेज डेली है, पेरेंट ऐप है, अचीव जर्नी आप सेट कर सकते हो, डेढ़ मिलियन से ज़्यादा क्वेश्चन है प्रैक्टिस और टेस्ट में, इंटरेक्टिव कूबो लेसन है, लेंस ऐप है। लेंस ऐप भी आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि लेंस ऐप पर आप लोग जाओगे तो यहाँ पर आप थ्री डी में चीज़ों को देख सकते हो, स्कैन करो, थ्री डी में देखो और समझो अच्छे से। और जो अपना embibe ऐप है उसको ज़रूर आप लोग डाउनलोड करें, क्योंकि वहाँ पर पी वाई क्यूज़ करवा रहे हैं दोस्तों हम, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, आप लोग ज़रूर आइए बैचेस में। और टेलीग्राम चैनल भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए ताकि टाइम पर पी डी एफ आपको मिलती रहे। Thank you so much guys, आप, आप लोगों ने आज ज्वाइन किया सेशन को। मिलते हैं कल अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।
Keep imbibing.